श्री सद्गुरु महाराज की जय। संत सद्गुरु Maharshi Mehi परमहंस जी महाराज के आशीर्वचन एवं सार उपदेश। गुरु की पहचान कैसे होगी? प्यारे लोगों, मेरा यह शरीर है, मेरा यह मन है, मेरी स्त्री है, मेरा धन है इत्यादि लोग बोलते हैं। यह मेरा मेरा कहने वाला कौन है? इसको पहचानना चाहिए। बाहर में तमाम पूछो, मैं को बता दो तो कोई कहेगा कि यह पागल है, कोई यह कहेगा कि यह विद्वान है। जो लोग अच्छे होंगे वे कहेंगे कि भाई अपने में खोजो, पा जाओगे। अपने शरीर में खोज करने के लिए यह समझना चाहिए कि मैं इस शरीर में कहाँ रहता हूँ। शरीर पर कोई बैठा नहीं रहता। बाहर देखना छोड़कर अंदर देखें। इसके लिए अपनी आंख बंद कर लेनी पड़ेगी। आप कहाँ हैं? आप अपने अंदर हैं, वहीं खोजिए। इसके लिए जब तक अभ्यासी गुरु नहीं मिलेंगे तब तक नहीं जान सकेंगे। बात बात में गुरु की ज़रूरत है। असल में गुरु तो वे हैं जो बता दे कि अंधकार में कहाँ है, वहाँ से कैसे चलना होगा। ऐसे गुरु की पहचान कैसे होगी? इस सत्संग में यह ज्ञान उपजता है कि कैसे को गुरु बनाना चाहिए। इसलिए पहले सत्संग आवश्यक है। दूसरी बात यह है कि वहाँ पर जो वचन हो उसको सुनो। इसके लिए हमेशा गुरु को याद करो। जो गुरु बसे बनारसी, शिष्य समुंदर तीर, एक पलक बिसरे नहीं, जो गुण होय शरीर। संत कबीर साहब। द्वापर में गुरु द्रोणाचार्य हुए। उनके पास एक भील कुमार एकलव्य वान विद्या सीखने गया। आचार्य द्रोण ने उसे वान विद्या नहीं सिखाई। उस भील ने गुरु द्रोणाचार्य को गुरु मान लिया और जंगल जाकर उसकी मूर्ति गठित की। उसने उस मूर्ति का अच्छी तरह से ध्यान किया। ध्यान करने से जैसा जैसा संकेत उसके मन में आता गया वैसा वैसा करता गया। होते होते वान विद्या में वह अर्जुन से भी आगे बढ़ गया, जिसको गुरु द्रोणाचार्य ने अपने नज़दीक रखकर वान विद्या सिखाई थी। वह अर्जुन भी धनुष विद्या में भील की बराबरी नहीं कर सका।
जिसको गुरु में ज़्यादा निष्ठा होती है वह किसी न किसी तरह विद्या पाता ही है। मेरे कहने का मतलब यह है कि जो गुरु के ख्याल में, गुरु के संग में रहते हैं वे विद्या पाते हैं। जिसका हृदय प्रशांत महासागर की तरह हो गया है वह शांति पाता है। शांति ऐसा सुख है जो कभी घटता नहीं है, वह है परमात्म पद। जैसे घटाकाश महदाकाश का अटूट अंश है, वैसे ही जीव परमात्मा का अभिन्न अंश है। आवरण ने जीव को अंश बना दिया है। जो आवरण का भेदन करते हैं वे होते हैं गुरु। वे ही प्रशांत महासागर की तरह होते हैं। श्री सद्गुरु महाराज की जय।